हाय एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel Daily Updates Engineering में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं DGMS नोटिफिकेशन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, DGMS में अभी गैस टेस्टिंग, माइनिंग Sirdar, इसके अलावा माइनिंग Mate, माइनिंग फोरमैन और अपना जो है Blaster के लिए एग्ज़ाम लेने जा रहा है DGMS. यानी कि DGMS के द्वारा जो सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाता है वो कैंडिडेट के लिए एग्ज़ाम का जो नोटिफिकेशन है वो अपना रिलीज कर दिया गया है। आज हम पूरे फुल नोटिफिकेशन पर बात करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो वीडियो में जो है लास्ट तक बने रहिए। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक बड़ी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि दोस्तों माइनिंग Sirdar जो कि अपना एग्ज़ाम होने वाला है DGMS के द्वारा, इसके अलावा माइनिंग Mate, माइनिंग फोरमैन, इसके अलावा Blaster, इसके अलावा गैस टेस्टिंग, सभी एग्ज़ाम के लिए मेरे पास जो है नोट्स अवेलेबल है। जी हाँ दोस्तों, एमसीक्यू नोट्स अवेलेबल है। इसके अलावा मैं Blaster और Mate के लिए पाँच तारीख से कोचिंग स्टार्ट कर रहा हूँ। अगर आप लोग कोचिंग करना चाहते हैं तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा नोट्स लेना चाहते हैं तो hundred percent cover question MCQ मिलेगा, जिसके माध्यम से पिछले बार दो सौ से ज़्यादा लोगों ने एग्ज़ाम क्लियर किया था। आप भी कर सकते हैं एग्ज़ाम क्लियर। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, यह नोटिफिकेशन है दोस्तों, स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा माइंस एक्ट उन्नीस सौ बावन के तहत जो है ये एग्जामिनेशन लिया जा रहा है। इसमें Sirdar, mining mate, mining blaster, इसके अलावा गैस टेस्टिंग सर्टिफिकेट के लिए एग्ज़ाम लिया जाएगा। मैं आप लोगों को बता दूं कि इससे पहले जो है अपना सन दो हज़ार इक्कीस में दिसंबर में एग्ज़ाम लिया गया था। ये सारे एग्ज़ाम जो हुए थे वो इंग्लिश में हुए थे। इसी के कारण इंग्लिश के एग्ज़ाम को कैंसिल करके बच्चों की मांग पर ये जो एग्ज़ाम है अपना इंग्लिश, हिंदी, बंगाली, उड़िया, तेलुगु और जो है तमिल लैंग्वेज में लिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इतनी लैंग्वेज में लिया जाएगा। इसमें जो फीस लगती है ना, इसमें Sirdar के लिए अगर कोल से है तो चार सौ रुपये की फ़ीस लगेगी, माइनिंग Mate से है, मेटल से है तो तीस रुपये ओनली फ़ीस लगेगी। Blaster अगर है, अगर Blaster का एग्ज़ाम देना है तो ओनली पच्चीस रुपये फ़ीस लगेगी। गैस टेस्टिंग के लिए जो है तीन सौ रुपये फ़ीस लगेगी। इसके लिए जो नोटिफिकेशन होता है ये आपको W W W dot D G M S यानी कि director general of mine safety की वेबसाइट पर मिल जाएगा। वैसे मैं आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो में दूंगा, आप लोग एग्ज़ाम देख सकते हैं। इसमें अनरेस्ट्रिक्टेड और रेस्ट्रिक्टेड सर्टिफिकेट इशू किया जाएगा अपना Sirdar के लिए। जो अंडरग्राउंड के लोग होते हैं, जो अंडरग्राउंड में काम करते हैं, उनको अनरेस्ट्रिक्टेड सर्टिफिकेट मिलता है, ओपन कास्ट में रेस्ट्रिक्टेड मिलता है।
इसमें जो है Mining Mate के लिए भी जो है रेस्ट्रिक्टेड अनरेस्ट्रिक्टेड है, Blaster के लिए भी अनरेस्ट्रिक्टेड और रेस्ट्रिक्टेड है, और Sirdar के लिए। गैस टेस्टिंग के लिए जो है इसमें कोई अनरेस्ट्रिक्टेड और रेस्ट्रिक्टेड नहीं होता है। गैस टेस्टिंग के लिए जो है डायरेक्टली आप लोगों को एक चीज़ ध्यान में रखना है कि आपको लैम्प हैंडलिंग का सर्टिफिकेट जो है लगवाना है। मैं शेड्यूल की बात करूं तो इसके लिए जो है अपना एग्ज़ाम जो लिया जाएगा 29 और 30 जुलाई सन 2022 को लिया जाएगा। यानी कि अगर अभी से देखें तो अप्रैल, मई, जून और अपना जो है जुलाई लगभग पूरा ही है हमारे पास, तीन साढ़े तीन महीने का टाइम है। अगर आप लोग कोचिंग लेना चाहते हैं ना तो मुझसे कांटेक्ट ज़रूर करें। Sirdar के लिए, Mining Mate, Mining Blaster के लिए और गैस टेस्टिंग तीनों के लिए जो है हम कोचिंग स्टार्ट कर रहे हैं। कोचिंग जो है 5 तारीख से स्टार्ट होगी। नंबर आप लोगों के सामने दिखाई दे रहा है। अभी जो है आप लोगों को मैं पूरा वीडियो में बताने वाला हूँ कि इसमें जो है कितना एक्सपीरियंस होने के बाद ही जो है आप लोग एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हैं और फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए एक एक करके जो है सारा इन्फॉर्मेशन लेते हैं। जैसा कि आप लोग पहले देख सकते हैं, नेम ऑफ सर्टिफिकेट की मैं बात करूं तो Sirdar का सर्टिफिकेट अनरेस्ट्रिक्टेड जो है ये दिया जाएगा। इसके लिए जो है आपका क्वालिफिकेशन इंटरमीडिएट होना चाहिए। देख रहे हैं आप लोग, सीनियर सेकेंडरी स्कूल और intermediate examination its equivalent the recognise university और सॉरी रिकॉग्नाइज बोर्ड और यूनिवर्सिटी डिप्लोमा और degree in any subject other than the mining engineer, mining engineer के अलावा अगर है। इसमें जो है टोटल एक्सपीरियंस की मैं बात करूं तो Sirdar के लिए 3 साल का टोटल एक्सपीरियंस मांगा जाता है। इसमें जो है छः छः महीने का आपका जो है अपना किसी में अंडरग्राउंड का होना चाहिए, डिप्लेयरिंग में काम किया हो, स्टेटा सपोर्ट में काम किया हो, इस तरीके से 18 महीने जो है अंडरग्राउंड में आपने ब्लास्टिंग वगैरह में काम किया हो, इस तरीके से आपका एक्सपीरियंस मांगता है। इसके अलावा नेक्स्ट है अपना Sirdar सर्टिफिकेट के लिए। इसमें जो है आपका Sirdar सर्टिफिकेट जो है रेस्ट्रिक्टेड के लिए है। रेस्ट्रिक्टेड में मैं बात करूं तो इसमें भी सेम कैटेगरी है। जो एक्सपीरियंस होता है ना, इसमें ओपन कास्ट का एक्सपीरियंस चल जाता है। जी हाँ दोस्तों, ओपन कास्ट का भी अगर आपके पास एक्सपीरियंस है 3 साल का, जिसमें आपको बोलता है कि आपका जो है 18 महीने ट्रेनिंग होना चाहिए अंडरग्राउंड या ओपन कास्ट में, 12 महीने जो होना चाहिए अंडरग्राउंड में जिसमें या ओपन कास्ट में, जिसमें short firing, drilling, blasting, transporting में काम किया हो आपने। इसके अलावा 6 महीने जो है आपका अंडरग्राउंड या ओपन कास्ट में ब्लास्टिंग वगैरह में काम किया हो, साइड वगैरह में, तो आप लोग एलिजिबल हैं। इसके बाद नेक्स्ट जो है आपका Mining Mate के लिए है। इसमें जो है लिटरेट मांगा हुआ है, यानी कि 10th पास है या 8 पास है तो भी चल जाएगा। प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस की मैं बात करूं तो 3 साल का जो है आपका अनरिस्ट्रिक्टेड का एक्सपीरियंस होना चाहिए, जो कि आपका अंडरग्राउंड का ही चलेगा, ओपन कास्ट का किसी भी कंडीशन में अनरेस्ट्रिक्टेड में नहीं लिया जाएगा। अगर मैं बात करूँ Mining Mate रेस्ट्रिक्टेड की, तो इसमें भी लिटरेट होना चाहिए, तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसमें छः महीने आपने काम किया हो strata support and benching, sloping, dressing और द साइड में, ये अनरेस्ट्रिक्टेड रेस्ट्रिक्टेड है, ओपन कास्ट का चल जाएगा। इसके अलावा छः महीने ओपन कास्ट ड्रिलिंग ब्लास्टिंग में काम किया हो, छः महीने जो है अगर आपने ओपन कास्ट में अदर्स में प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस लिया है तो आप एलिजिबल हैं। इसके बाद नेक्स्ट आता है अपना Blaster के लिए। Blaster के लिए भी अनरेस्ट्रिक्टेड और रेस्ट्रिक्टेड दो सर्टिफिकेट इसमें प्रोवाइड किया जाता है। अनरेस्ट्रिक्टेड की मैं बात करूं तो लिटरेट मांगा हुआ है Blaster के लिए, टोटल एक्सपीरियंस है दो साल, दो साल का एक्सपीरियंस काउंट किया जाएगा, जिसमें 18 महीने आपने काम किया हो अंडरग्राउंड में, अंडरग्राउंड वर्किंग में। इसके अलावा जो है अगर आपने छः महीने भी काम किया है अंडरग्राउंड सॉल्ट फायरिंग में तो भी आपका चल जाएगा। Blaster की मैं बात करूँ नेक्स्ट अपना रेस्ट्रिक्टेड की, तो इसमें भी जो है आपका दो साल एक्सपीरियंस है, इसमें ओपन कास्ट का एक्सपीरियंस जो है वो लागू हो जाएगा, यानी कि चल जाएगा। नेक्स्ट है अपना gas testing certificate. Gas testing का जो सर्टिफिकेट है ना, ये अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस मांगा है इसने अपना लैम्प हैंडलिंग का। अगर आपने लैम्प हैंडलिंग किया हो तो उसमें भी जो है आप लोगों ने थोड़ा बहुत टेस्ट, टेस्ट वगैरह किया होगा गैस वगैरह का, यानी कि जो है क्लास करी होगी, उसके बाद ही लैम्प हैंडलिंग सर्टिफिकेट इशू किया गया होगा, तो उसी सर्टिफिकेट को आप लोगों को लगा देना है। तो ये रही दोस्तों पूरी जानकारी। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोग Mining Mate, Mining Blaster, इसके अलावा Sirdar के लिए कोचिंग लेना चाहते हैं, एमसीक्यू नोट्स लेना चाहते हैं, दोस्तों नोट्स दूसरे के पास से बिल्कुल मत खरीदिएगा, क्योंकि लोग जो है बहुत सारे मार्केट में आ गए हैं, बहुत सारे फर्जी यूट्यूबर बन चुके हैं, बहुत सारे लोग फर्जी नोट्स बेच रहे हैं, उनसे किसी से मत लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, किसी के पास जो है पेमेंट वगैरह मत करिएगा। हमारे पास जो है काम चल रहा है, हमारे जो है अपना 200 से ज़्यादा लोग Mining Mate, Mining foreman, Sirdar जो है वो बन चुके हैं। तो हमारे पास जो है आप बिलीव के साथ नोट्स या कोचिंग ले सकते हैं। इसके लिए आप लोग कॉन्टेक्ट जरूर करें।